बहुत सारे लोग मुझसे मिलते हैं और एकी बात कहते हैं कि सर ये YouTube जो है ना ये किसी किसी चैनल को तो भाई बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है और किसी किसी को बिल्कुल भी impression देता ही नहीं है नए चैनल को आखिर YouTube बूस्ट करता क्यों नहीं है और नए चैनल से आखिर YouTube YouTube को problem क्या है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको किलियर बताँगा कि अगर आप एक नए यूट्यूबर है तो आपका चनल बूस्ट क्यों नहीं किया जा रहा आपकी वीडियो वाइरल क्यों नहीं हो रही है और मैं जो भी आज बताने वाला हूं वो प्रैक्टिकल है ना क कि सबसे पहले बात करते हैं कि आज के टाहिम में मेरे से बहुत सारे लोग पूस्ट है जैसे मैं किसी इवेंट में गया मैं किसी जगे किसी को मिल गया अभी मैं 26 सितंबर को मुंबई में गया था क्रेटर कैम में वहां भी हमारे एक आसक एक्सपर्ट वीडियो का बूत बनाता हूं किसी ने कहा सर में फ़लाने जैसे रासे किसी का देख और बिल्कुल मैं तो ललन टोप जैसे निू चल रही है मेरे विलो तो लोग तो आपके बिल्कुल को फॉटी करने मिलता होता क्रांए मैं जिनको लग पर भरोस है उनके लिए मैं एयगी बात करते है और यह चीज को kõeswe हमाई कानट्रोड में हमारा चेनल और हमारा content है यूट्यूब पे streी لا題 Marx को कोई जानता नहीं है कोई वाफिक नहीं है तो आपका content ही सब कुछ deliver करेगा उसी से लोग ये धारना बनाएंगे कि इस भाई को आगे देखना है नहीं देखना है इसको subscribe करना है नहीं करना है अब बात करते है content की तो देखे जदातर जो यूट्यूबर है वो दो तरीके से होते हैं एक तो वो यूट्यूबर जो क्या करता है कि किसी का वीडियो देखता है बहुत दिनों से उसको लगता है ऐसी वीडियो तो मैं भी बना सकता हूँ और फिर वो वैसी ही वीडियो बनाता है और वैसी वीडियो बनाता है तर उसको लगता है कि सेम इसी वीडियो पर जिस creator का मैंने देखा उसके दो साल पहले 5 लाग व्यूज आ करता ही करता है नए चल को support करता ही करता अगर नहीं करेगा तो फिर ऐसे तो नए यूट्यूबर आएंगे नहीं तो वह आपको support तो करता है अलगोरीदम आपकी वीडियो लोगों तक पहुंचाता भी है लेकिन उन वीडियो में कोई नया पन नहीं होता क्योंकि आपने पैर भी होते हैं, लेकिन फिर भी हो खुद का अलग यूनिक concept लेके आते हैं, वो एक नया तरीका लेके आते हैं वीडियो बनाने का, अब यह नहीं के उनके अंदर बहुत quality है, ऐसा नहीं है, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि वीडियो का अंदर quality बहुत अच्छी हो, कुछ आज कल बहुत सारे ऐसे भी वीडियो बनाते हैं कि बिना किसी equipment के बिना किसी supplement के मैं घर पे बैठके गाओं में body कैसे बना रहा हूँ अब यह बिल्कुल यूनिक चीज हो गई भले वीडियो में कोई quality नहीं है लेकिन एक presentation की story अलग है कुछ नया पन है तो जब ऐसी वीडियो डालता है और algorithm logo तक पहुंचाता है तो लोगों को interest आता है क्योंकि उनको नई चीज़ देखने को मिल रही है और वो वीडियो बूस्ट हो जाती है तो अगर आप भी उन में से हो जो किसी का content देखते और आपको लगता है कि इस content में इसको अच्छे views आया और सेम वैसा ही content आप नए चल पर बनाते हो तो हो सकता है कि आपको बहुत लंबे टाइम तक बूस्ट ना मिले दूसरी बात यह तो हो गई एक बात अब बात करते हैं कुछ लोग यह भी करते है कि मालों तीन साल पहले कोई content था content बढ़िया था था थमनेल बढ़िया था सब कुछ बढ़िय और कोई improvement ने करें सेम वैसा ही बना रहे हो तो फिर आपको boost कैसे मिलेगा तो हमेशा ध्यान रखे कि देखो जो दो साल पहले आपने देखा जो वीडियो दो साल पहले अपलोड की गई है और जो आप आज अपलोड कर रहे हैं उनमें difference होना चाहिए improvement बहुत जरूरी है आप अप मेरी भी अगर 5 साल पहले की वीडियो देखोगे तो अलग मिलेगी अपकी बिलकुल अलग है और आज से 2 साल पहले की बाद की देखोगे तो और अलग मिलेगी तो मैं improve करता रहा हूं आप अगर improve ही नहीं करोगे आप पहले का जैसा ही content बनाऊगे तो अब आपको boost नह लोगों को नयापन नजर नहीं आएगा तो अगर आपको नया चनल boost कराना है तो नयापन लेकर आईए वीडियो के अंदर आपका topic सेम हो सकता है सेम आप यही कह सकते हैं कि साही पनिर कैसे बनाए लेकिन आप उसमें कुछ नया डालिए आपका thumbnail अलग तरीक एक हो सकता है आ लगेगा एक और नई चीज मार्केट में आईए तब ही आपका चनल boost होगा यूट्यूब पर boost सिर्फ और सिर्फ आपका content होता है जब आप नए होता है आपका face कभी नहीं होता और कई बार लोगों को एक चीज और भी लगती है वो यह होती है जैसे माल लो कोई चैनल है उ वीडियो तीन-चार साल पहले डला होगा उसे देखके तुरंद बना दिया उसको आया सो व्यूज अब हो सकता है कि पांट साथ दिन बाद सेम वीडियो वो जो ज़्यादा सब्सकाइबर वाला चनल था उसको थोड़े ज्यादा व्यूज आगे क्योंकि भाई उसके पास audience अल्रेडी है आपके पास audience नहीं है तो आपको audience खैंच नहीं है वो तब ही आएगी जब आपके content में एक नयापन होगा एक नया improvement दिखाई देगा तो simple सा फंडा यही है किसी को देखकर आप वीडियो जो वैसी बनाने की try मत कीजिए बस उसे थोड़ा idea लीजिए और अपने इसी वीडियो पहले सच चल रही है बट मेरी नहीं चल रही है और फिर आके हमसे सवाल पूछोगे अगर आपका doubt क्लियर हो गया हो तो नीचे like का बटन है क्लिक कर देना लाइक पे एक दम टिक मार देना बिल्कुल और comment कर देना अगर आपके दीमान कोई सवाल हो तो चल को सब्सक्राइब करें ना ऐसे वीडियो में आपके लिए बनाते रहता हूं चले मिलता ग्लीडो में एक ने टोपिक के साथ तब तक के लिए जाएगे